गुद बॉर्निंग स्टुडेंट आज हम लोग इस लास्ट इस चैफ्टर के लास्ट वीडियो लेक्छर में दो चीजों के बीच के रिलेशनसिप को पढ़ने जा रहे हैं एक मारिजनल कास्ट अएड एवरेज कास्ट दूसरा रिलेशनसिप एवरेज विएड रेटल यह दो relationship को हम लोगों ने हम लोग इसमें देखेंगे इस relationship में हमें क्या देखने को मिलेगा कि कि किस तरह से average cast और marginal cast एक दूसरे के साथ correlate करती हैं यह concept पढ़ने से पहले हम लोगों ने पीछे दो lecture में average cast को फड़ चुकियं उसके diagram को देख चुकियं उसके schedule को देख चुकियं फिर दूसरा झे लेक्शर आया था उसमें हमने marginal cast को भी देखा था उसमें तो इस तरह यह सारे टापिक हम लोग देख चुके हैं बस उसको summarize करने जा रहा हैं तो हम लोग उसको start करते हैं इस topic को तो हम लोग इस topic को start करने से पहले concept जो पिछला concept है वो था marginal product and Everest product को उस concept को आप लोग अगर आप सभी को याद होगा तो उस concept में आप देखेंगे कि concept में क्या हुआ करता था कि जब हम उस concept को लेते दें तो सबसे पहले चीज क्या आती थी इसी तरह से एपी जो था वह उपर से जाता था और नीचे आ जाता था आप लोग को यह मैं इसलिए बता रहा हूं कि जो हम लोग एसी और एमसी को पढ़ने जा रहे हूं वो जस्ट इसका उल्टा होता है जस्ट उल्टा का मतलब क्या यह डाइगरम अगर इस तरह से हमने बनाया था तो वहां पर एमपी को इसका जस्ट उल्टा बनाएंगे एसी का इसका जस्ट उल्टा बनाएंगे और इस तरह से यह एसी बन जाएगा और यह एमपी एमसी बन जाएगा तो यह इस तरह के हम लोग concept को इसमें देखेंगे, किस तरह से इसका formation हो रहा है, और किस तरह से ये बनेगा, तो इसको start करते हैं हम लोग, इस concept को, concept को start करके देखते हैं, कि इसका formation किस तरह से हो रहा है, तो relationship between AC and MC, इन दोनों के relationship में, आपको दिखाई दे रहा होगी, बोथ AC and MC are derived from total cast, AC refer to the total cast per unit of output, and MC refer to the addition to the TC1, when one unit of output is produced, इसका जो concept था, ये concept जब हम लोग ने इसको देखा था, तो यहाँ हम दोनों एकी से derived कैसे होते हैं, जब AC निकालना हो रहा था, तो हम क्या करते थे, TC divided by quantity of output, अब उसी तरहें जब ABC निकालना होता था हमें, तो MC क्या करते थे, क्या करते थे, TC and minus TC and minus 1, इस तरहें से इसको हम लोग निकालते थे, तो ये दोनों ही, AC हो चाहिए MC हो, ये दोनों ही कहा से derived हो रहा हैं, total cast से, बोथ, AC and MC कर बार U-shaped, U-shaped ये दोनों ही इसलिए होते हैं, जब इसको अच्छे से explain करेंगे schedule के साथ में, तो आप schedule में इसको देखेंगे, कि किस तरह से ये U-shaped होता है, तो यहाँ पर एक schedule मैंने लिया हुआ है, schedule में क्या दियागा है, output, जिसमें 0, 1, 2, 3, 4, 5, इस तरह से unit बढ़ आई, फिर TC दियागा है, 12 है, 18 है, 22 है, 27 है, 36 है, 47 है, AC जो है 18 है, 11 है, 9 है, 9 है, फिर 9.4 है, क्योंकि AC ऐसा क्यों है, क्योंकि अभी हमने इसे फार्मूले में देखा, TC divided by the quantity, तो TC को जब quantity divided गया गया, तो TC कितना था, 18, और quantity, उसी समय quantity कितनी थी, यह 18 हो गया, तो quantity 1 थी, तो 18 divided by 1 कितना आ गया, 18, इसी तरह से आप देखोंगे 22 था, तो 22 divided by 2, 11 आ गया, 27 divided by 3, 9 आ गया, 36 divided by 4, 9 आ गया, 47 divided by 5, 9.4 आ गया, और MC कैसे निकलता है, इन दोनों के भी इसका difference, क्योंकि अगर यहां पर MC निकालना है, तो 18 is the TCN, और उसके just उपर वाला क्या होगा, TCN-1, इसी तरह जब second में आएंगे, यहां पर निकालना है, तो 22 क्या होगा, TCN, और उसके just उपर वाला क्या हो जाएगा, TCN-1, तो इस तरह से यह हमने MC को निकाल लिया, MC के जब हम लोग phases देखते हैं, तो अगर इन दोनों के AC-MC के relationship में देखते हैं, तो पहले first जो यहां पर है, AC is greater than MC, AC किस से ज़्यादा है, MC से ज़्यादा है, इसी तरह second phase में भी AC is greater than MC है, third phase में भी AC is greater than MC है, फिर इसके बाद हम लोग यहां पर देखते हैं कि AC is equal to MC है, और यहां पर एक ध्यान देने वाली बात है, कि इस में क्या होता है, AC अपने lowest point पे होता है, AC कहां पर है, lowest point में है, और MC यहां से क्या कि शुर्वात कर देता है, increase होना है, यहनि कि MC अपने lowest को cross करने के बाद वो increase हो रहा होता है, तो फिर इसके बाद यह last भी क्या आता है, AC is less than MC, तो इसको diagram से आपको दिखाई समझ में आएगा, क्योंकि diagram तो simple है, कि जब हम पहले downward slope करेगा, downward slope करके फिर upward जाएगा, ऐसे AC पहले MC से उपर होगा, फिर उसके बाद उसको काटेगा, तो यह MC बन गया, और इसका क्या हो गया, AC हो गया, तो यहां पर क्या हो रहा है, पहले, when MC decreases, AC also decreases, after some time, MC start increases, and it cuts the lowest point of AC, after that both start increases, but increasing rate of MC is greater than AC, तो आपको इस schedule से भी दिखाई दे रहा है, और यह इससे भी दिखाई दे रहा है, इसके बाद हम लोग इसके जब second slide में जाएगे, तो second slide में हमें क्या देखने को मिलेगा, relationship between ABC and MC, यहां किसके बीच का relationship है, ABC and MC, और same relationship है, यहां कोई भी चीज नहीं नहीं है, बिल्कुल वही चीज है, जो हमने relationship between AC and MC के बीचिए पढ़ा था, तो यहां पर भी क्या होगा, बोथ ABC and MC are derived from TVC, वहां पर ABC था, उसको कहां से derived किया था, हमने TC से, तो यहां पर ABC कहां से derived होगा, TVC से, MC को हम लोग दोनों से derived कर सकते हैं, पीछे भी हमने देखा हुआ था, यहां पर हमने इसके एक और formula होता है, MC को find out करने का, यहां पर इसको TC की बजाए हम लोग क्या ले सकते हैं आपर, यहां पर इसका MC निकालने के एक formula बदल गया, वहां TCN-1 था, तो यहां TVCN-1 होगा, वहां पर भी इन दोनों कैसे U-shaped थे, यहां पर भी होँगे, क्योंकि यहां पर भी 3 phase ही हमें दिखाई दे रहा है, फर्स्ट जो था, उसमें तो phase में हमें कोई लेना देना नहीं है, सेकंड फेज में आप देखोगे क्या होता, कि 6 divided by 1, TBC का formula क्या होता है, TBC अगर हमें find out करना है, ABC अगर find out करना है, तो ABC divided by TBC, TBC divided by quantity, ABC is equal to TBC divided by quantity, सबसे first में आते हैं, तो 6 divided by 1, तो कितना आगया, 6 आगया, 10 divided by 2, 5 आगया, 15 divided by 3, 5 आगया, 24 divided by 6, तो कितना आगया, 24 divided by 4, 6 आगया, 35 divided by 5, 7 आगया, इसी तरह MC जो है, यह difference है, तो 6 माइनस 0, 6, 10 माइनस 6, 4, 15 माइनस 10, 5, 24 माइनस 15, 9, और इसे तरह 35 माइनस 24, 11 हो गया, तो यहाँ पर भी क्या बनेगा, बिल्कुल उसी तरह, बस के वल एक change रहेगा यहाँ पर, फिर्स्ट पॉइंट में दोनों हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं, क्या, ABC is equal to MC, यह दोनों यहाँ पर बराबर होते हैं, फिर इसके बाद क्या हो जाता है, क्योंकि starting दोनों की same point से होती है, जब unit 1 होता है, इसी तरह फिर ABC क्या हो जाएगा, greater than MC, फिर इसके बाद ABC is equal to MC हो जाएगा, और उसके बाद में क्या हो जाएगा, ABC less than MC, फिर ABC less than MC, तो यह आपको पिछला ही याद आ रहा होगा सबको, तो यहाँ पर इसका भी diagram बिल्कुल उसी तरह से बनेगा, सबसे पहले क्या बन जाएगा यह, MC बन जाएगा, फिर हम ABC बनाएगे, तो ABC विल्कुल से पॉइंट से स्टार्ट होगे, यह जाएगा ABC, तो यह इसके बीच का रिलेसंसिफ है, दोनों कैसे हैं, U-shaped है, तो यह इसके बीच का रिलेसंसिफ हैं, इसके बाद आप सबको क्या करना है, एक खोंबक करना है, पहले, जिसमें 4 questions दिये गए है, state the relations between total cost and marginal cost, discuss the relationship between TVC and MC, define cost, state the relation between MC and ABC, ऐसे firm, affirm fees cost is 400, compute क्या करना, TC, TVC, FC, ABC, SE, यह seduces को आपको करना है, ओके, थैंक यू झाल